हे दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी यूटुब चैनल गुरुजीक जाम सेंटर पर तो यहां पर जितने बच्चे जुट चुके हैं सभी बच्ची वीडियो लाइक कर दें सेयर भी कर दें और ना है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे साथ में प पुरस्क्रत पुस्कत पुरस्क्रत पुस्तक हवा में हस्ताचर किस साहित तकार की रचना है हवा में हस्ताचर किस साहित तकार की रचना है हमने एक वीडियो अप्लोड किया है तो उसमें आपने देखा होगा कि हमने हिंदी साहित कंप्लेट किया है उसी का कह सेकते हैं दो तकाद्मी पुरुषकार भी आपका दिया गया था ठीके चलिए नेस कोशन आपसे पूछा गया है कि सितंबर माह में दसवां विस हिंदी सम्मेलन भारत के किस राज में आयुद किया गया था त्याहां पर आपका आयुद किया गया था कहां बिल्कुर सही है आपसन राइट आपके भोपाल में ठीके कहां पर आपके भोपाल में किया गया था और पहला जो आपका किया था विस हिंदी सम्मेलन वह आपके जनवरी माह में 1975 को नागपुर में आउजित किया गया था ठीके चलिए नेस कोशन किने मिलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी हिंदी के अंतरगत आती है, राजस्थानी हिंदी के अंतरगत आप से पूछा गया है, बिल्कुल रट गया होंगे आपको ये प्रसन, बिल्कुल छई है, option right आपके आपके आपर हो जैगा C, आपका मेवाती, ठीके, मेवाती है यह आपकी मिवाति, मालवी, मारवाडी और आपकी जैपूरी यह आपकी राजस्थान हिंदी के अंतरगत आती है next question है युदिश्टिर कि समास का समस्थपद है युदिश्टिर यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा थोड़ा सा यह टफ हो सकता है आपके लिए यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा युद्मिश्थिर अर्थात यहाँ पर आपका C यह याद रखिए यह आपका है अलुक्त पुरुस है याद रखेगा ठीके क्या है आपका अलुक्त पुरुस है मतलब कि जिस समास में विबक्ति का लोप ना हो उसे अलुक्त समास कहा जाता है ठीके क्योंकि युद्विश्टिर का अर्थ होता है युद्मिश्टिर और जिस समास के पहले पद में निसीधात्मक अर्थात आसब्द हो जाता है वो आपका अन होता है बलकि ऐसे तो है नहीं है यहाँ पर आपका रट लीजिएगा युदिश्टिर में आपका अलुक तत पुरुष समास होता है याद रखेगा रट लीजिए एक परसन को ठीक है चली आपका यहाँ पर आपका दीकु समास ठीक क्या हो जाएगा आपका दीकु समास आपका यहाँ पर हो जाएगा ठीक है तो नेस कोईस्टिम का आते हैं कोईस्टिम आपसे अगरा पूछा गया है आपके कि निमलिखित में से कौन सा रस विवस्त का विरोधी है विवस्त का व सी नंबर आपका स्रंगारह सो जाएगा, ठीके? हाँ, यहाँ पर काफी बच्रों की यह सोचना है कि बउवरी समास भी कह सकते हैं? हाँ, कह सकते हैं लेकिन जब आपका द्यूख मैस ना होता तब और हमने रियल केस में बताया है कि मैकसिम आपका जो 9 को उपर पर जाते हैं तब आपको बहुरी होता है ठीक है लेकिन संख्या आपकी आठ है यहां पर आपका दिव समास हो जाएगा किसी का मानना है कि बहुरी तो यह आपका आपवाद हो सकता है चलिए नेस कोशन आप से पूछा गया है राजा भी चुक को दान देता है वाकि में कौन स संप्रदान कारक में होता है को के लिए ठीक है क्या होता है को और कामा के लिए होता है यह देनी के स्थिति में होता है ठीक है नेस कोशन आप से पूछा गया है विलोम सब्दा आपको चांटना है आपर सदयों का विलोम बताइए सदयों का विलोम आपका यहां पर हो जाए वीरत का विलोम अगर बात करें तो वीरत का विलोम आपका होता है निरत होता है और वीरज का विलोम जो होता है वो आपका रज होता है ठीक है रज होता है इस प्रकार से चारों कंप्लीट हुए चली अगला है सहोधर सहोधर का जो आपका कह सकते हैं विपरीत हो जाएगा क्य है न आप से यह पर प्रयावाची सब्द यहां पर बताएए या तुधान किसका परयावाची हो जाएगा 10 ku अप्सेन आपके यहाँ पर डी हो जाएगा यह आपकी निशेयर का परयावाची है थीक के अच्छा वसन, वसन किसका पर्यवाची होता है तो वसन होता है आपके कपड़ा, वस्त्र, पट, चीर ठीके, आगे के क्या पर्यवाची होते हैं तो आगे के पर्यवाची क्या होते हैं आपके अगनी, अनल, पावक ठीके, आपके हुतासन अच्छा असो तो अस के आपके रियाद रखना की घोड़ा तुरंग बाज घोटक है ठीक है आपका रिवीजन हो रहा है इसलिए हम आपको सुपर रिवीजन करा रहे हैं चलिए रात बताइए रात रात का पर रहाची आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा तो ग्यारक उप्सन राइट आपके यहाँ पर बिल्कुँ सही है बी नमबर आपका हो जाएगा त्रियामा ठीक है रात का आपका रजनी भी होता है त्रियामा भी होता है रात री होता है निसा होता है विभावरी होती है रेन भी होती है ठीक है तो इस प्रकास से आपका बी ह क्सा होता है आपब कमेंट करें आमी का पर्यवाची क्या होता है तो अम्रत सुधा सों फ्यूज ठीक डीक है अघर धाम की बात करें तो धाम का होता है आपका गृ urgency के झालिये तो प्रस्ट क क्या होता है तो प्रस्ट का होता है प्रती होता है और आपका पन्ना होता है ठीके चलिए अगला जवाब दीजे weeds गोबरगडएस या कि समास का उधारण है गोबर गड़ेश कौन सा समास हो जाएगा आपका भाई गोबर गड़ेश यह किसका आपका है तो यह करण ततपुरुस का उधारण है याद रखे आपसन आपका सी हो जाएगा यह आपका करण ततपुरुस का आपका हो जाएगा ठीक है मतलब कैसे गोवर से निरमित गडश यहां पर यह मतलगा देना कि यहां यहां पर योजक्च wholly लगा है इसका जो आपका तोड़ेंगे तो समास विग्रा करेंगे तो बनेगा गोवर से निरमित अपर ठीक है इस प्रकास जmp हो जएगा यहां पर ठीक है भी हो जाएगा उसे हम लोग संगम बोल देते हैं अर्थाताप का बहुबरी समास आपको हो जाएगा एक विसेस अर्थाप का निकालता है ठीके तो नेस कोशन करते हैं कोशन आप सेगला है कि सदा सच बोलना चाहिए यह किस प्रकार का वाक्य भेद है बताए थोड़ा फास सदा सच बोलना चाहिए यह किस प्रकार का वाक्य भेद हो जाएगा पंद्रे का उप्सन राइट यह आपका याद रखेगा यह आपका होता है इच्छा वाचक में ठीके किसमें होता है सदा सच बोलना चाहिए यह वाक्य आपको होता है इच्छा वाचक होता है मतलब जिस वाकि में संदे का बोदों से संदे वाचे कहते हैं ठीक है और जिस वाकि में अग्या का बोदों से अग्या वाचे कहते हैं लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं जो आपका है सदा सच बोलना चाहिए यह आपके इच्छा वाचे को इसकी इच्छा पर आपका है अर्था साप् जब तक वह सपत लेकर नहीं दी गई हो तब तक अधी प्रमाडित नहीं मानी जाती है तो 16 आपका सही जवाब क्या हो सेगा भई bowls यहाँ पर कोई तरूटी नहीं है और का नपर यहाँ पर गरुटी और अपकाई डी थी नमबर यहाँ पर जवाब मानी सभई सत्रा का जवाब दीजे सत्रा नंबर सत्रा अपसे कह रहा है क्या कह रहा है आपसे कि पल्स पोलियों से बचाओ के लिए सिस्वों को निरोधक खुरांग देना सबसे सरलतम उपाय है तो यहाँ पर सबसे सरलतम उपाय यह कह सकते हैं सरल उपाई कह सकते हैं यहाँ पर कह सकते हैं आपका दिया है सबसे सरलतम उपाई तो यहाँ पर कह सकते हैं सरलतम उपाई भी कह सकते थे थे ना सरलतम उपाई सिस्वों में मतलब यहां सबसे सरल यह कह सकते हुआ है जो उपाय है यह आपका तुरूटी हो जएगा सबसे सरल उपाय उपाय क्यों नहीं होता है कि यह आपका देना ही होता है यहां पर सी नमबर में आपकी थोरी से आपकी तुरूटी आपकी है next question आपका है सरदार पटेल से अच्छी इस देश में फिर नहीं हुआ राजनीत यों प्रसाशक यहाँपर बताईए क्या दिक्कत है आपकी सरदार पटेल से अच्छा अच्छा है यहाँपर होना चाहिए अच्छी नहीं होना चाहिए था ठीक है अच्छी नहीं होना चाहिए आपका अच्छा होना चाहिए ठीक है चलिए नेस कोशन आपका दिया गया है यहां पर आपको रचना है उससे सुमेलित करना है आपसे यहां पर 19 नंबर यहां पर देख सकते हैं जो आपका दिया गया है नागमती व्योग वर्डन नागम प्रतिव योग वर्डन आपकी मलक मुहमत जैसे ने दिया है ब्रह्मा राच्छस आपकी मुक्ति बोध ने दिया है जूटा सच जूटा सच यह आपकी यस पाल ने दिया ठीक है यस पाल ने और जो आपका असाध दिवीडा असाध दिवीडा आपकी अग्ये का है ठीक है इस तो आपको यहां पर उत्तर देखना है देखते हैं यहां पर आपका एक प्रसंट सौल करा देते हैं अधर आपके यहां पर इसकिप कर देंगे ठीक है तो यहां पर देखिए 20 में कह सकते हैं कि जो आपका पहला पॉइंट है यह आपका अपनी जगा इस्तिर रहता है ठीक है जो आपका लास्ट है या आपका अपनी जगा इस तिरह तयार था यह 6 नमबर में है, ठीक है, आपका जहाँ पिर देखते हैं, कि जिवो मनुस्य की उसकी मूर्ति के लिए तब ही नए नविसकार होते हैं, तरह तरह के उपायस होते हैं, हाँ यहाँ पर देखें, वगा नमब तरह तरह के नए उपायस होता है, ठीक है, यहाँ पर आपका कह सकते हैं, इसका आपका 4 होते हैं, ठीक है, इसका आपका 5 होते हैं, इसलिए वर्तमान युकु बैग्यानिक युक का जाता है, यहाँ पर जवाब का C नमबर है, आपका बिल्कुल सही होते हैं, C नमबर आपक सबक् Soy Pak जाता है इसलिए वक्तमान युक भै ग्यानिक युक कहा जाता है इसलिए इस प्रकास सबुल्धर आपके इसकी क έχει आ में यह रापर 22 को केसीर लगा मानों बन फटा में कौन साब्वै है आय्सा लगा मानों ūटा हो यहां पर अब्वे कौन सा हो जएगा 22 का option right तो ऐसा लगा मानो बंफटा हो यह आपका स्वरूप बोधक अब्वे है कैसा है स्वरूप मतलब ऐसा लगा ठीके तो स्वरूप बोधक आपका अब्वे हो जएगा यहां पर option right आपका जो हो जएगा आपका ए नमबर आपका हो जाएगा ठीक है स्वरूप बोधक आपका हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर निस कोचन आपका दिया गया है कहराब से निम्निकित वाक्यों में सुद्धवाक के चैन करिए चले यहाँ पर देखते हैं तेश नमबर में क्या तुरूटी है क्या नहीं है तो कहराब से नदी की किनारे बहुत पेड़ खड़ा है छात्र अनुसासनी प्री होना चाहिए युद्ध मनुस को अमानवी बनाता है सुद्धवा के चैन करना है सुद्धवा के आप से कह रहा है ठीके और युद्ध मनुस को अमानवी बनाता है क्या यह सही है से नमबर तो तेश का उप्सन यहाँ पर देखें से नमबर सुद्धवा क्या होगा कि युद्ध मनुस को अमानवी बनाता है यह आपका यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका यह सही हो जाएगा ठीके और कह सकते हैं जो आपका अधर गलती है ठीके कि जैसे आपका है कि नदी के किनारे बहुत पेंड खड़े हैं खड़े होना चाहिए था आपका है ना छात्रों को अनुसासन प्री होना चाहिए छात्रों को चात्रों यहाँ पर आपको होना चाहिए ठीक है इस प्रकार से आपको हो जाएगा यहाँ पर दिया साधनों का विकास करने होंगे साधनों के विकास करने होंगे यहाँ पर साधनों के यहाँ पर होना चाहिए के होना चाहिए ठीक है इस प्रकार कहीं न कहीं आपकी यह तुर से ममता होती, C सब्दाब का लगेगा, यहाँ पर आपका C सब्दाब का C, आपका सही हो जएगा, C नमबर, ठीके, चलिए, यहाँ पर आपका कैसे हैं, कि आपका गद्यांस दिया गया है, 25 से आपके 29 तक, तो 25 से 29 तक हम यहाँ पर इसक्रिप करते हैं, और हमने बता दिया है, अगर सॉल भी करना है, तो आप सबसे पहले प्रस्न पढ़ लिया करिए, प्रस्न के बाद आप गद्यांस पढ़ेंगे, और आसानी सिस्विश सॉल कर पाएंगे, ठीके, चलिए, यहाँ पर देखो, अग पर हम लोग आते हैं, जो कि आपको, चलो यहाँ पर आपका, हाँ, तीस नमबर से, कि तुलसी दास की कौन सी का बिरचना ब्रज भासा में है, हमने काफी अच्छे से आपको बताया है, आपका हिंदी साहित, कोई भी प्रस्न आपको छूटेंगे नहीं, हमने बता भी दिया तुलसी दास की कौन सी का बिरचना ब्रज भासा में है, तीस को अप्सन राइट आपको हो जाएगा, कौन सा, वेरी गूड अप्सन राइट आपको यहाँ पर यह हो जाएगा, कविता वली, ठीके, क्यों सी, तो आपकी कविता वली है, यह आपकी का बिरचना ब्रज भासा ठीके अच्छा नेस्ट कोईशन का आते हैं कोईशन आप सेगला पूछा गया है कि पश्चमी हिंदी के अंतरत कौन सी बोली आती है बताजी बताईए भाई तो कौन सी आती है आपकी पश्चमी हिंदी में यहाँ पर अपसणार टेक 37 का हो जाएगा आपका यहाँ पर ए दूकांत साहली में लिखे गई है बताईए भाई कौन सी रचनांप की है 32 कॉपशन राइट 32 को अपका हो जएगा सी नंबर प्सराइज़िक ठीक हे you सी हो जाएगी आपकी यह अतुकांत सैलिम लिखे गई है आपकी कैसे कि प्रेम पथिक ठीक है चले यह नेस कोश्चन को आते हैं कोश्चन आप से गलाया है कि नियम लिखे तमें से कौन सी रचिना मैथली सरंड गुप्त करत नहीं है तो मैथली सरंड गुप्त के द्वार आपने पढ़ा है तो यहां पर आपका 33 को आफ्षय के नंबर आंधे राइंट पेल्कुष सही है सी 10 आपको नील थेवी तीकर आपका नील देवी यह आपका शलीइगा छान आपको छाली इस्थान लगाना है मनुसिके यहां पर अगर क्या भर दिया जाए तो आपका sentence बनจะ मनुसिके एकानत्य में उस पुष्टक हुस की मितर, मार्खदर्शन, प्रेम और साथी होते हैं यहां पर देखिए अगर आपका C number हो जाएगा मनुसिके एकानत्य में पुस्तिकें, उसकी मित्र, मागरदर्शन, प्रेरक और साथी होती है तो यहाँ पर सही जवाब का होजएगा C नमबर ठीके, जिसका जवाब C आया है, बिल्कुर सही है चले, नेस कोशन जवाब दीजी कि धोके भरे आधुनिक समाज में धोके भरे आधुनिक समाज में समाज में प्रवचन, यहाँ पर आपका B अगर भर दिया जाए ठीके, प्रवचन की प्रवत्ती, दिन प्रति बढ़ती जा रही है ठीके, यहाँ पर आपका जो भरा जाएगा, वो आपका B नमबर आपका भरा जाएगा ठीके प्रवंचन होगा प्रवचन नहीं होगा ठीके आपका बिंदी आपकी जरूर लगेगी चली 36 नमबर जाती समाजिक इस्तरी करण की एक एक क्या है भाई यहाँ पर तो जाती समाजिक इस्तरी करण की एक मान की विवस्ता है मान की भी वस्ता है उप्सन आपका यहां पर A भर जाएगा ठीके मान की भी वस्ता है अगला है कि वाड़ी प्लस औचित का सही संदी बताई यह क्या हो जाएगा वाड़ी धन औचित का सही संदी क्या हो जाएगा 37 को option right आपका क्या हो जाएगा भई तो 37 को option right आपका यहां पर हो जाएगा आपका A number वाड़े चीत हो जाएगा ठीके 37 को option right आपका कौन सा हो जाएगा A number आथात जो आपकी बड़ी ही है प्लास आपका जो आउ है इन दोनों को मिलाएंगी तो आपका बन जाएगा यो बन जाएगा ठीके यो बन जाएगा ठीके तो इस प्रकास से आपका हो जाएगी आपकी यंड संदी में हो जाएगा next question आपका है अनवीच्छण का संदी विच्छेद बताइए अनवीच्छन का संद्वीच्छेत क्या हो जाएगा 38 में अनवीच्छन का संद्वीच्छेत आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा option right अनुधन E6 अर्थाथ छोटा उप प्लस बड़ी बराबर V हो जाएगे ये भी आपकी यन संदी है option right आपका यहाँ पर जवाब हो जएगा अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं सीत धन रितू और आपका जो रूर बनेगा छोटा पलस री अर्थात आपका अर बन जाएगा और यह आपके होता है गुंड संदी में तो 49 ओप्षन रैट आपका यहाँ पर हो जगा सी सीत धं रूर यह आपका बन जाएगा यह आपका है जो की गुंड शंदी का आपका है नेश कोचन है कि हिंदी की अतरिकत कौनसे भाषा देवनागरी लिप में लिखे जाती है बताइए बैए कौन सी आपकी भासा है जो देवनागरी लिप में लिखे जाती है 40 का उप्शन राइट तो 40 का उप्शन राइट याद रखे उप्शन बिलको सही जवाब आपका डे नंबर नेपाली लेंग्वेज है यह आपकी लिखे जाती है फ्रसट अमबर आपका गलत हो जाएगा वहें पर आपका कनिष्ट का जेश्ट होता है धन्सका निर्माड होता है ठीके चलिए अगला जवाब दीजी यहाँ पर कौन सा वचन जोड़ा सही नहीं है देखते हैं कि कौन सा आपका जोड़ा सही नहीं है तो यहाँ पर आपका कही सकते हैं जो आपका दिया है कि सोना का सोना धेनु का धेनु ए छात का छातरगंड ही होता है ठीक है तो इस प्रकार से रट लीजेगा ठीक है चलिए नेस कोशन आते हैं कोशन आप से अगला है यह घोड़ा अच्छा है वाकि में यह जो सब्द है यह क्या यह सब्द क्या है भाई फास्ट अंसर दीजिए यह क्या है आपका तो यह जो आपका है वो सारवनामि बी सेशन, वेरी गूट, अप्सन रेट अपका, बी सही हो जागा, सारवनामिक बी सेशन, जैसे यह, ठीके, यह हुआ, कोई, ऐसा, कैसा, जैसा, यह आपके होते हैं, इसी में आपके आते हैं, ठीके, चलिए, इसकोशन आते हैं, यहाँ पर आपका मिलान करने के लिए बोला बनेगा, में बनेगा, इसका आपका फोर हो जाएगा, ठीके, और अगर पीता का बनाया जाए, आपका स्टिलिंग तो माता हो जाएगा, ठीके, इसका आपका माता हो जाएगा, और अगर हाथी का बनाया जाए तो हाथी का हतनी हो जाएगा, ठीके, हतनी हो जाएगा, और सा 3 2 1 आपके यहां पर सही हो जाएगा चलिए नेस कोश्चन का आते हैं कोश्चन आपका अगला दिया गया है सुची फस्ट को सुची सेकिन से सुमिलित किरिजिए पेपर अगर टप आपका बनता है तो इसी प्रिकार से कुछ आपका दे देगा जिसमें एक साथ कई कोश्चन आपके पूछे जा सकते हैं तो यहां पर आपको दिया धातु सुची फस्ट को सुची सेकिन में प्रत्य से सुमिलित करना है यहां पर कराब है पाठ धन एक अर्थात यहां पर क्या बनेगा पाठ धन अक होता है पाठ धन अक इसका जो आपका हो जाएगा अक इसका हो जटक धन आ होता है तो इसे बुलते जटक बूलते जटका और पस्विक रही का बलबिया विकल्पोंوس से रिक्तिस्थानों के लिए उचित महौरे का प्रियोग कीजिए देखते हैं आपर कि पुलिस को देखकर चोर क्या हो जाएंगे भाई 46 में तो पुलिस को देखकर चोर 9211 हो गया और फर्स हो जाएगा 9211 होना ठीके 9211 होना अगला है दिये गए विकल्पों में से अमरत का बिलूम क्या हो जाएगा भई 47 में वेरी गुड अमसर राइट आपका अमरत का बिलूम आपका हो जाएगा यहां पर 20 हो जाएगा ठीके C नमबर आपका 20 हो जाएगा भाय का निर्भय होता है और सुधा का गरल होता है ठीके चलिए निस कोशन आपका है कि स्री राम चरित म पार राम चरित मानरस की रचना किस जाब दीजिए चलिए बphon शाएगा 50 दोनों परसंते इस वाकिमे माता पिता के मद्दि कौन सा विराम चिन यहां पर दे sungकिया है आपका हो जकिक आपका कौन सा महाएगा तो यह過去 हो elle प्रकास से थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और इस प्रकास से आपका हो जाएगा ठीके सामसिक बोल देते हैं चली एगला बताईए कि हिंदी को भारत की राजबासा कब बनाया गया परतिध्वन में कौनसा उपसर गही क्या हो जवाब दीजेगा ठीके सामसिक प्रतिध्वन में कौनसा उपसर गही क्या उनकी जवाब दीजे प्रतिधोन में कौन सा उफसर हो गया बिल्कुल सही है आपका प्रत यहां पर उफसर हो जाएगा option right up का A सही हो जाएगा next question प्रियोग के आधार पर सब्द कितने प्रकार के होते हैं प्रियोग के आधार पर सब्द कितने प्रकार के होते हैं 52 का जवाब दीजे, बिलकुँछ सही है, option right up कしたऊप यहाँ पर D हो जाएगा, प्रियोग की अधार पर सब्दा आपके होते हैं 8 प्रकार के होते हैं, ठीके 8 प्रकार के होते हैं और वियूतपति की अधार पर पूझा जाए, वियूतपति की अधार पर तो आपके 3 भेध होते ठीके चलिए नेस कोचना आते हैं इसका हम कैसे कि पीडिया आपको टेली ग्राम पे डाल देंगी तो इसका भी स्थार और भी देख लीजेगा चलिए रचना के अधार पर वाक के कितने प्रकार होते हैं चलिए रचना के हिसाब से बताना है तो यहां पर आपका तीरप्रनक अप्सन राइट यहां पर आपका हो जगा बी नंबर तीन प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के तो आपके तीन प्रकार के होते हैं सारल वाक के जिसे हम लोग साधार वाक के बोलते हैं मेस्तर वाक और आपका संयुक्त वाक के ठीके आच्छा फिर आपका आता है आर्थ की से तो अर्थकी द्रश्टी से आपका अकेतने आठवलते हैं वि दिवाचक निशेद वाचक अग्या व्द प्रशन वाचक विसमाद व्द कंडे वाचक संदे वाचक संकेत वाचक टीक है चले based कोई आपका दिया है संझेफ़ मूल पार्थ से कितने कम सब्दों में लिखना चाहिए, संचेफड जो होता है वो मूल पार्ट से कितने कम सब्दों में लखना चाहिए, 54 का आप्शन राइट हमने बताया भी था यह तो याद रखे, एक तीहाई कम सब्दों में आर्था तो आपका बी हो जगा, ठीके संचेफण मूल पार्ट से कितनी कम सब्दों में एक टीहाई हो जगा बी नमबरौ la rest question कि किस वाकि में संबंद बोधक अव्भे का प्रियोग हुआ है किस में हुआ है कि निम्लिकित में से सब्दों में कौन Deputy पूर्लिंग है 56 के जवाब दीजी pulling सब्द यहाँ पर देख सकते हैं कि उसने संकल्प लिया यहाँ पर देखे A number जो संकल्प है यह आपके यहाँ पर pulling सब्द है कैसा और कैसी से answer आप निकाल सकते हैं ठीके next question आपका दिया है कि अर्थ के अनुसार क्रिया विसेशन कितने प्रकार के होते हैं अर्थ के अनुसार क्रिया विसेशन कितने प्रकार के होते हैं very good option right आपका यहाँ पर 57 का आपका जवाब हो जगा D number चार प्रकार के होते हैं ठीके इस्थान वाचक, काल वाचक, परिमार वाचक और आपका रीती वाचक आपका D number हो जगा बुंदेली का छेत्र बताईए बुंदेली जो आपके language बोली जाती है किस छेत्र में बिल्कुत सही है बुंदेली जो आपका बोली जाती है वो आपके जहांसी, जावलाउन, दतिया यह आपका छेत्र है option आपका B हो जाएगा बुंदेली जाती है आपका यह जो हएगे बुंदेली जोनलFF कोश्ट कर दिया है हमने आपके हिंदी श्नलFF कर लिजीए जिन्हें पड़ना है तो हम फास्ट अपको पढ़ाएगे बहुँ समय लेएगे करब से थामस रो मुगल समराट जहांगीर से किस किले में मिला था फास जवाब दीजे भाई यहां पर रुकना नहीं है आप लोगों को ठीके थामस रो मुगल समराट जहांगीर से किस किले में मिला था यहाँ पर 91 option right आपका हो जगा D number याद रखें आपके अजमेर में मिले था ठीक हाँ कामरी ले था आपके तो अजमेर में ठीक है अजमेर के किले में मिला था और यहाँ पर निस question को आते हैं question आप से जगला है कि किस देश में uranium का सरवाधिक भंडार है किस देश में uranium का खाइं ठीक है और इस्टान पर आपका आज का अस्टान और दूसरी स्थान पर Pokémon आपका कनाडा आउर तीसरी इससतान पर अंशार तो यह आपका हो जाएगा अफ़के एक उत्पादन के अंसाथ से जो आपका 달 रिखाव से तीशे नंबर में है यकिन भंडार के एрасाप से आस्टिलिया प्रतम है ठीक है चलिए निसकोउचन है कि नेमने कितव में से कौन सी नदी यमना से नहीं मिलती है यमनासी नहीं मिलती है कौन सी नदी तो केन हो गया बेतवा हो गया चंबल यहाँ पर आपका सो नदी ठीक है सोर नदी आपकी कह सकते हैं इसे नहीं मिलती है ठीके option right आपका कौन हो जाएगा ये कह सकते हैं कि आपके पढ़ना की समीब गंगा में मिलती है ठीके चलिए next question आपका दिया गया है कि गंडग सिचाय परियोजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है 94 अपसन राइट 94 अपसन राइट आपका यहां पर जवाब हो जाएगा बी नमबर आपके उत्तर प्रदेश और बिहार की आपकी संयुक्त परियोजना आपकी है ठीके 94 आपका बी सही हो जाएगा अगला है कि इनमें से किसने भूमि मापन की ब्योस्ता प्रारम में की थी भूमि मापन ब्योस्ता किसने प्रारम में किया था जवाब दीजे भाई याँ पर 95 तो बिल्कुछ सही है आपके लेक्टो जो आपकी प्राकृतिक सरक्राइए जो की एक कारव्थ्रेट अपका दिया गया है कि मनुस्य जीवन का सरोत्तम धे है कैवल ये कैवल ने मतलब कह सकते है ये आपका हो जैगा 97 का सी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना जैसे जैंद्र में होता है ना ज्यान की प्राप्ति हो जाती उसे बोलते हैं मुझे कैवल बोल देते हैं ठीक है चलिए नेस कोचन है विटामिन सब्दका जनक कौन है विटामिन सब्दका जनक कौन हो जाएगा चलिए विटामिन सब्दका जनक आपका ठानमिक ऑप्सन राइट बिल्कुछ सही है ऑप्सन राइट आ की थी अकबर की धार्विक निति के अलोचना किस ने किया था निन्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान्यान् आपके हमपी करनाठक में और इसकी स्थापना हरीहर और बुक्का ने किया था आप सबको पता है यहां मंदी जो भगवान सीव को समर्पी था याद रखेगा ठीके चल यहने इस कोशन आपका दिया है कि जीरो डिफेक्ट हुआ जीरो इफेक्ट किसे महत्पूर्ण रूप से जुड़े सब्द आपके हैं जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट यह आपके किस सब्द में लिया आते हैं यह जो आपका संदर्व जुड़ा है किसे जुड़ा है तो याद रखेगा यह सद्दव आपका जुड़ा है यह आपके मेंक इंडिया किस्से संबंधित है 102 का अप्शन तो अपके 9 का यान से किस्से आपके तो आपके 9 का यान से होता है तो आपके 9 का यान ट्रॉफी ये भी नवकयान से आपकी सम्मंदित होती है ठीक है और आपका एक अमेरिकन कब भी होता है वो भी आपकी इसी से सम्मंदित होती है ठीक है नेस्ट कोशन आपका है कि भारत का कौन राश्पती निर्विरोध निर्वाचित किया गया था बारत का कौन राश्पती जो एक बार चुनों में पराजित हुए और दूसरी बार निर्वीर्थ चुन लिए गए थे ठीके चलिए नेस कोशन आपका दिया गया अच्छा ये कब के समय की बात है तो ये आपके 1970 से इनका कारेकाल 1982 तक था ठीके नेस कोशन आपका अगला है कि आवसकता विहींता सिध्धान्त के प्रितपादक अर्थसास्ती कौन है ये अर्थसास्ती हो जाएंगे और सनाइट 104 का हो जाएगा बी नमबर ये आपके हैं प्रोफेसर जे के मेहता ठीके प्रोफेसर जे के मे देख सकते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं 105 का और सूरी में अगर उर्जा की देखा जाएग की सुरीम उर्जा का सुरत क्या होता है तो उसमें उपस्तित आपका हाइड्रोजन होता है ठीक है हाइड्रोजन चलिए 106 जवाब दीजे नर्मदा के अतरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक्स से निकलती है नर्मदा के अतरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक्स से निकलती है 106 का उप्सन चलिए 106 का उप्सन राइट बिलकुछ हो पाती कब अग्नी जोलन्सील नहीं हो पाती 107 च दूटकी जो आपकी सर्वाधि कुर्जा होती है ठीक किस प्रकास में स्थर्वाधिक उर्जा होती है जबकि लाल प्रकास में सबसें कब उर्जा होती है याद रखेगा ठीके आपने पड़ाओगा विवजियोर अर्ठाथ बैंगनी थी के आसमानी नीला हरा पीला नारंगी लाल ऊच्रिजथानु – अपर यहांसरी वदक हरफसाथ चौरसिया का जन्म कहा हुआ था प्रिशिद्ध बांसरी वदक हरिपसा चौरसिया का जन्म कहा हुआ था एक सुनो को जवाब यहाँ पर बिल्कुश सही है आपके लोकनात इलाहबाद में C का C नमबर आपका हो जाएगा लोक नाथ आपके इलाहबाद में वो ते 109 का option right up का C हो जाएगा इलाहबाद उत्तर प्रदेश अगला है बधाई कौन सी विधा है बधाई कौन सी विधा है याद रखे एक लोक संगीत विधा है अपके बुंदेल खंड का है बुंदेल खंड का याँ पर एँ हो जाएगा बुंदेल खंड का लोक संगीत है बुंदेल खंड का first हो जाएगा next question है My tooth नामक पुस्तक के लेका कौन है 111 option right बिल्कुँँ स़ही है My tooth नामक पुस्तक है या आपके इंद्रा गांधी की है ठीके थोड़ा फास्ट रही वही और थोड़ा फास्ट हो जाएए चलिए पंड़ जी किस भारती राजी की राध्धानी है एक सो बारा का जवाब 112 का उप्शन राइट बिल्कुश सही है उप्शन राइट आपके यहां पर हो जगा ठीके फटेपुर्ट सीकरी में और इसको निर्माल करवा थे किसने तो आपके अगबर द्वारा करवाए घए ठीके फटेपुर्ट सीकरी में ठीके और कहा थेए थीके और कैसे हैं पटेफुर्ट सीकरी के कि ए spricht कि Safety कि प्रामड़ कार में बना हुआ है पंच मैल को हवा मैल भी का जाता है ठीक है नेस्ट कोईशन आपका है कि एक गरंथी जिसमें अन्तासरावी और बहुस्तरावी दोनों कारे होते हैं तो अन्तासरावी बहुस्तरावी जो आपके होती है इसे आपकी गरंथी कौन सी है ये कोईशन आपका पुछा बिल होने के लिए एक बिल को कौन प्रमारित करता है भारती राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए यह जो आपका बिल है यह प्रमारित कौन करता है 115 option right ये प्रमारित करते हैं आपके option right आपके first राज विधान सवा का जो अध्याच होता है राज विधान सवा का अध्याच आपका पारित करता है ठीके प्रमारित करता है अगला है कि निमलिकित केंसासित छेत्रों में सरवाधिक बढ़ा आकार किसका है बताए भाई जो आपके केंसासित प्रदेत है सरवाधिक बढ़ा कार किसका है 116 जवाब दीजे यहाँ पर 116 option right विल्कु सही है आपका D नमबर आपका हो जाएगा पुदचेरी ठीके पुदचेरी देखे सबसे बड़ा जवाब का था उसके असाब से देखा जाए तो अब थोड़ा परिवत्तन आपका हो चुका है आप सबको पता है ठीके तो इसका जवाब का है यहाँ पर D हो जाएगा नेस्ट कोशन काते है कि कम्प्यूटर में डाटा किस रूप में भंडार होता है बताए भाई कम्प्यूटर में डाटा होता है किस रूप में भंडारंड होता है यहाँ पर आपका D हो जागा बाइनरी रूप में होता है ठीके बाइनरी रूप आपका क्या होता है तो 0 और 1 ठीके यह दो रूप होते है इनकी दोरा आपका होता है जिने दुधारी संख्या भी कहा जाता है नेस कोचन है कि निमलिकित में से कौन एक दरवता अनुपात है कौन एक दरवता अनुपात है भाई यहां पर 108 को उप्सन राइट तो 108 को उप्सन राइट यहां पर दरवता अनुपात आपका हो जगा बी आपका चालू अनपात ठीक है चालू अनपात वह द्रावपता अनपात है कि किसी संस्ता में चल संपत्यों और जो आपकी अचल संपत्यों चल संपत्यों और चल संपत्यों के पारिस्प्रिक संबन जो होते हैं दोनों के उनको बोलायाता है ठीक है अगला है कि कौन सा भोजन तुरंत सकती प्रदान करता है 119 का जवाब दीजे कौन सा भोजन भाई जो सकती प्रदान करता है वो आपका होता है ग्लुकोज ठीक है ग्लुकोज होता है अर्दात कह सकते हैं दराच बोलते हैं इसे दराच भी बोलते हैं दराच सरकरा जोकि सबसे सरल कार्विवाइडरेट आपको होता है और जल में घुलन सील भी होता है C6H12O6 नाम सुना होगा ठीके चलिए Next question है कि कौन सी gas चूना पानी को दूदिहा बना देती है कौन सी gas है जो कि देख सकते हैं कौन सी gas है जो कि चूना पानी को दूदिहा बना देती है 120 का option right 120 का साइज़ा आपका भाई यहां पर 120 का option right आपका यहां पर C हो जाएगा ठीके कारवन डायकसाइड होती है यह आपकी जो होती है यह चूना पानी को दूदिहा रंग का बना देती है ठीके option आपका C हो जाएगा ठीके अगला है कि किसी वस्तुका भार उस समय नियुम्तम होता है जब उसे रखा जाए अर्थात किसी वस्तुका अगर भार नियुम्तम कब होगा कब होगा भई तो हमने आपको बताया था कि उसका नियुम्तम भार तब होगा जब आपका होगा प्रत्वी की केंदर पर आपका दरपन्ट बिल्कुर सीधा दिखाई दे यह जो आपका दिखाई देता है किसमें तो आप देखते हैं कि उत्ता लेंस होता है तो आप देखते हैं कि साइड मिरर होता है गाड़ियों में उसमें जिस प्रकार का ब्यक्ति होता है बहले ही छोटा हो लेकिन बिल्कुर व रोटान प्रकास के वेक के साथ गतिक कर रहा है तो इसका दर्बमान क्या हो जाएगा 150 option रहता है यह आपको अपवर्तीत रहता है 130 उपर मान होता है अगर है कि निम्रिखित में में से किसका अधिक्तम ताप जनक मान होता है बताई यह भाई ताप inimicy होता है जो कि आवत साड़ी सबसे पहला तत्त्व आप सबको पता होगा है और सबसे हल्का भी हो जाएक है कि चलिए नियम्स कोहसं है कि डेश का पहला पूंट पूंध सौर एर्ज्वा संचाली जीला नाले कौन सा है गाँ भी जीला है है जारकंद में पड़ता है आपका जीला ठीके लार के सकते हैं की पूर्ण सोर्व उर्जर संचालित आपका उद्गाटन किया गया और यह आपका कप किया गया था गया या पका पहला प्छपता करो स्लटान का सा सकता 126 टीपो सुल्तान कहां का सासक्था बिल्कुआप सही है आपके option right आप कसी हो जाईगा यह आपके मैसूर का सासक्था नेशकोचन भारत कला भावन कहां हिश्ती थे 127 का जवाब क्या हो जाएगा तो यहाँपर 127 का option right बिल्कुष सहिए आपके बानारश ठीक है कहाँ पर है भारत कलान भवन भारत अब hace想 ठीक पर हो सब्सक्राइब और एक सब्सक्राँ संगरालए भी है यह ृण्ट आपको याद रखना है ने paddle नहीं है ऐसा राज जहां कोई छेत्री ग्रामिट बैंक नहीं है बताइए भै ऐसा कौन आपका बताइए कौन सा आपका यहां पर आपका जो राज है वो आपका राज है आपका सिक्किम ठीक है तो छेत्री ग्रामिट बैंक जो आपकी छोटे और सीमान किसानों को कह सकते हैं तो रिंड वगारा देते हैं, वो आपके होते हैं, तो इसमें आपके सिक्की में आपका ये नहीं है, ठीके, समझ में आ गया, अच्छा, जैसे कि आपका गोवा है, तो गोवा में भी आपका किसिक्ते नहीं है, ठीके, गोवा में भी नहीं है, अगला है दुनिया का सबसे छो आपके 2OR14 का 20.00 का भारत भारती पुरुषकार किसे दिया गया बहारत भारती पुरुषकार 135 राइट आपके काशिनानत सिंग्कों ठीक है यह व Fig